Hello my learners, I hope कि आप अच्छे होंगे। सो, आज के वीडियो में हम इतना इम्पोर्टेंट टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जो 25% मार्क्स कैरी करता है, सबसे ज़्यादा मार्क्स कैरी करता है आपके exams के पर्पज़ से। एंड अगर आप डिप्लोमा के स्टूडेंट हैं then आपका ये सब्जेक्ट ही है, तो आपके लिए तो आपको पढ़ना ही है, क्योंकि अगर आप नहीं पढ़ेंगे तो थोड़ी सी प्रॉब्लम आ जाएगी आपको। सो, शुरू करते हैं। टॉपिक का नाम है LARDER, जिसको हम Garde Manger भी कहते हैं एंड कोल्ड किचन भी कहते हैं। अब हम चलते हैं कि Garde Manger, कोल्ड किचन या LARDER का डेफिनेशन क्या है। LARDER एक किचन का वो डिपार्टमेंट है जहाँ पे हम जो perishable raw and cooked items हैं उसे स्टोर करते हैं एंड वहाँ पे प्रोसेसिंग एंड कोल्ड प्रिपरेशन होती है। अब पेरिशेबल मतलब क्या होता है? पेरिशेबल मतलब होता है कि वो सामान जो जल्दी ख़राब हो जाते हैं, जिनके जल्दी ख़राब होने के चांसेस हैं, अगर थोड़ा सा मॉइस्चर से उनका एक्सपोजर हुआ तो वो ख़राब हो जाएंगे। एंड वहाँ पे कोल्ड प्रिपरेशन, कोल्ड प्रिपरेशन मतलब हो गया आपका सैलड्स, आपका हो गया aspic jelly and cold sauces, cold soup, ये सब आपका LARDER में बनता है। और LARDER को और क्या बोलते हैं? Garde Manger. अब आपके exams में आएगा, डेफिनेटली आएगा कि what are the functions of larder, कि LARDER का क्या-क्या काम है। सो लेट्स स्टडी कि Functions of Larder. पहला फंक्शन है वो वाले पेरिशेबल रॉ आइटम्स का स्टोरेज करना जिनको माइनस एटीन डिग्री सेल्सियस के नीचे चाहिए होता है। अगर उनको माइनस एटीन डिग्री सेल्सियस नहीं मिलेगा तो वो सड़ जाएंगे, वो बेकार हो जाएंगे। सेकेंड फंक्शन आता है यहाँ पे स्टोरेज एंड प्रिपरेशन होता है किस चीज़ का, पहले से बने हुए या जो बनाए जा रहे हैं वहाँ पे, जैसे कि आपका कोल्ड सैलड्स हो गया, आपका कोल्ड एपेटाइजर्स हो गया, मीट हो गया एंड सूप हो गया, कोल्ड सूप हो गया, तो इन सब का स्टोरेज एंड प्रिपरेशन वहाँ पे होता है, कोल्ड प्रिपरेशन। दैट्स वाई हम लोग यहाँ पे इनको क्या बोलते हैं, कोल्ड किचन। थर्ड फंक्शन आता है कि यहाँ पे हम यूटिलाइजेशन ऑफ लेफ्ट ओवर्स करते हैं।
अब इसका मतलब क्या हुआ? मतलब जो लेफ्ट ओवर बचा है, जो बचा कुचा सामान है, उसे हम यूज़ करते हैं। अब कैसे करते हैं इसका यूज़? फॉर एन एग्जाम्पल, आपने चिकन लिया, ठीक है, अब चिकन में से आपका बोन निकला और आपने वेजिटेबल भी लिया, वेजिटेबल्स में से आपने काटा, आपने डिफरेंट डिफरेंट शेप्स काटे, जो फालतू में जो साइड के बच गए, जो वेस्टेज हुए, उसको आपने लिया एंड आपने पानी में डाला and you have made the stock of it, and आप उसी स्टॉक को आप स्टोर करके रख रहे हैं, different different sections of kitchen में दे रहे हैं, जिससे कि वो लोग अपने खाने में और एरोमा और फ्लेवर्स ऐड कर पाएँ। फोर्थ फंक्शन आता है कि यहाँ पे preparation of garnishes and accompaniments का यहाँ पे प्रिपरेशन होता है एंड स्टोरेज होता है, यानी different different sections of area में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। <clears throat> अब गार्निशेस जो आपके डिश के ऊपर डलते हैं एंड अकॉम्पनीमेंट्स जो आपके डिश के साथ जाते हैं, that is known as accompaniments. So यहाँ पे स्टोरेज भी होता है एंड प्रिपरेशन भी होता है एंड डिस्ट्रीब्यूशन भी होता है। अब आपने देखा कि LARDER का फंक्शन क्या है, है ना। प्लीज़ इसको लर्न कर लीजिएगा, ये आपके एग्जाम में डेफिनेटली आएगा, पाँच मार्क्स का आ सकता है। हमने अभी पढ़ा कि फंक्शन ऑफ LARDER क्या है। अब आपने देखा कि वहाँ पे ठंडी है, वहाँ पे कोल्ड प्रिपरेशन हो रहा है, वहाँ पे पेरिशेबल चीज़ें हैं, वहाँ पे जल्दी सड़ने वाली चीज़ें हैं। तो आपका LARDER कैसी जगह होनी चाहिए? जो आपका LARDER है वो आपका हॉट किचन से थोड़ा सा दूर होना चाहिए। अब इतना भी दूर नहीं कि आप अटलांटिका में आपका कोल्ड किचन है एंड साउथ इंडिया में आपका हॉट किचन है, इतना भी दूर नहीं करना है, मतलब थोड़ा सा सेपरेट होना चाहिए जिससे कि आपका टेम्परेचर का आपका इधर से उधर ना हो, क्योंकि मॉइस्चर लगा आपके सामान में, आपके सामान में थोड़ी सी गर्माहट आई, LARDER में जहाँ पे सामान रखा है, चिकन जो रखा हुआ है, आपका डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें जो रखी हुई हैं जो सड़ सकती हैं, वो आपका पूरा ख़राब हो जाएगा, लॉस हो जाएगा। इसलिए थोड़ा सा दूर होता है, उतना भी दूर नहीं, थोड़ा सा दूर। जो आपका LARDER होता है वो एकदम वेल वेंटिलेटेड होता है, मतलब उसमें हवा का बहाव रहता है, वेल एयरी रहता है एंड लाइट्स अच्छे से लगी रहती हैं। अब काटते काटते हाथ कट गया तो थोड़ी सी प्रॉब्लम आ जाएगी ना, सो इसलिए आपका अच्छे से लाइट लगी होनी चाहिए वहाँ पे एंड वहाँ पे अच्छे से स्टोरेज का मतलब अच्छा स्टोरेज होना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे आपको सामान रखना है एंड मतलब स्पेशियस होना चाहिए। एंड एक और चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है, हाइजीन। हाइजीन आपका मेंटेन होना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे आप चिकन का यूज़ कर रहे हैं, आप भी जानते हैं वहाँ पे ब्लड होगा, वहाँ पे गर्म खून होगा, अगर आप उसको बाहर छोड़ देंगे तो उसमें फंगस लग सकता है। अगर वहाँ पे गंदगी हुई, वहाँ पे अगर कुछ भी गंदगी कुछ बची रह गई तो आपका क्या होगा, जो आपका वहाँ पे रॉ एंड कुक्ड आइटम है जो पेरिशेबल है वो सड़ जाएंगे। पेरिशेबल वर्ड प्लीज़ याद रखिएगा, क्योंकि जब भी LARDER आता है you have to use perishable raw और cooked items. Now we will study कि what are the products produced in larder, कि like what are the preparation which we made in larder और what are the items, food items which you will find in the larder kitchen. So let us start. हम प्रिपरेशन को कुछ चार क्लासिफिकेशंस में बांटेंगे। उसके अंदर मैं आपको एग्जांपल से बताऊंगा, you don't have to take tension for that. So आपका फर्स्ट आपका क्लासिफिकेशन है गैलेंटाइन प्रोडक्ट्स। अब गैलेंटाइन प्रोडक्ट्स के अंदर आपका आता है एस्पिक जेली। फोटोज़ आपको दिख रहे हैं, प्लीज़ ये सब टर्म्स आप अपने एग्जाम्पल्स में डालें, you will definitely get a perfect number. दूसरा एग्जाम्पल है इसमें मूज या मूज लाइन। तीसरा है आपका कोल्ड सॉसेस। अब चलते हैं हम सेकेंड टाइप ऑफ प्रिपरेशन में, सेकेंड क्लासिफिकेशन ऑफ प्रिपरेशन में, जो है आपका मैरिनेटेड प्रोडक्ट। मैरिनेटेड मतलब उसमें कुछ इन्फ्यूज़ किया गया है। फॉर एन एग्जाम्पल आपका हो गया स्मोक्ड प्रोडक्ट हो गया, आपका सैलेड्स हो गया और आपका पिकल्ड प्रोडक्ट हो गया। ये आपका किस में आया? मैरिनेटेड प्रोडक्ट्स में। थर्ड टाइप ऑफ क्लासिफिकेशन है आपका फोर्स मीट। फोर्स मीट क्या होता है? फोर्स मीट मतलब ये एक mixture of minced and chopped meat होता है, जिससे हम क्या बनाते हैं। फोर्स मीट के अंदर क्या क्या आता है आपका? Patty, sausages, terrine and etcetera. Fourth type of आपका प्रिपरेशन का क्लासिफिकेशन है सेंटर पीस या नॉन एडिबल डिस्प्लेस। आपने देखा होगा जब आप शादी में जाते होंगे तो जहाँ पे खाना लगा रहता है वहाँ पे सब्जी या किसी फ्रूट का कुछ स्कल्पचर बना के रखते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा तरबूज को काट के कुछ बना दिया, कुछ पंछी बना दिया, या बैगन को काट के कुछ और बना दिया, ऐसा ऐसा बना दिया। सो, इसके अंदर क्या है, और एक ये चीज़ भी आती है कि आइस से क्रेविंग करा आपने, आइस से को काट काट के काट काट के काट काट के सुंदर सुंदर से आपने उसके क्या बोलते हैं शेप्स बना दिए। सो, यहाँ पे क्या क्या आता है इसके अंदर, सेंटर पीसेस और नॉन एडिबल डिस्प्लेस के अंदर फर्स्ट आ गया आपका आइस कार्विंग्स, सेकंड आ गया आपका salt dough sculpture. Salt dough sculpture आपके ऐसे दिखते हैं, प्लीज़ आप फोटोज़ भी देखते रहें। थर्ड हो गया आपका फ्रूट एंड वेजिटेबल डिस्प्लेस, जो मैंने अभी आपको बताया। थोड़ा सा चाय पी लेता हूँ मैं।
नेक्स्ट चलते हैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे, जो आपका एग्ज़ाम में 10 मार्क्स का पक्का आएगा। आप मुझसे लिखवा लो ये चीज़, क्योंकि मैंने भी एग्ज़ाम दिया है और मैंने जितनी बार एग्ज़ाम दिया है ये हमेशा आया है और बहुत ईजी है, बहुत ईजी है कि equipments found in larder kitchen. Question आएगा कि what are the different types of equipments which we found in larder kitchen. और आपका थोड़ा सा दिमाग घुमाने के लिए ये लिख देगा लास्ट में, in a 5 star hotel. So let us start कि कौन कौन से इक्विपमेंट्स हैं जो LARDER kitchen में आते हैं। मैंने आपको बताया यहाँ पे थोड़ा सा हमें थोड़ा सोचना भी है। LARDER क्या है? जहाँ पे कोल्ड प्रिपरेशन होता है, स्टोरेज होता है एंड वहाँ पे रॉ मटेरियल्स होते हैं, पेरिशेबल आइटम्स होते हैं, वहाँ पे मीट होता है, पोल्ट्री होता है एंड रॉ कुक्ड आइटम्स, बहुत सारी चीज़ होते हैं। तो हमें सबसे पहले क्या चाहिए होगा इन सबको रखने के लिए? रेफ्रिजरेटर या डीप फ्रीज़र, जिससे कि वो ख़राब ना हो जाए। क्योंकि मैंने आपको बताया ना कि function of larder chef, larder क्या है कि रॉ मटेरियल जिनको माइनस एटीन डिग्री सेल्सियस के नीचे स्टोरेज चाहिए होता है, तो वो तो ऐसे हो नहीं जाएगा कि आपका टेम्परेचर माइनस एटीन डिग्री सेल्सियस हो जाए, तो उसके लिए आपको डीप फ्रीज़र चाहिए होगा। सो फर्स्ट इक्विपमेंट्स क्या है आपका? रेफ्रिजरेटर या डीप फ्रीज़र। सेकंड आता है आपका mincing machine and food processor. Mincing machine क्या होता है? जो आपके मीट को एकदम चूरमा बना देता है, जो आपको एकदम पेस्ट जैसा बना देता है। और इससे क्या बनता है? सॉसेजेस। सॉसेजेस ऐसे दिखते हैं। ये जो सॉसेजेस भी आपको दिख रहा है ना, इसके अंदर भरा जाता है, एक पॉलीथीन होती है उसके अंदर भरा जाता है। Sausages and patties and hamburgers बनाया जाता है। दूसरा आता है आपका जैसे कि फूड प्रोसेसर। जो आपका फूड प्रोसेसर है, ये जो फूड प्रोसेसर होता है वो मेनली आपका मिक्सिंग के काम आता है। जैसे कि आपका मीट हो गया, आपका ये सब या वेजिटेबल्स हो गया, उसको मिक्सिंग के काम आता है। थर्ड इक्विपमेंट आता है आपका स्लाइसिंग मशीन। अब स्लाइसिंग मशीन क्या होता है? जो किसी चीज़ को स्लाइस कर रहा है, आपने सॉसेज बना दिया, सारे इंटरलिंक्ड है, आपने मिन्स्ड मशीन से और प्रोसेसिंग मशीन से आपने अपना सॉसेज बना दिया। अब, अब उसको काटेगा कौन? तो या हम इसका यूज़ करते हैं किस चीज़ का? स्लाइसिंग मशीन का। स्लाइसिंग मशीन का यूज़ करते हैं एंड स्लाइसिंग मशीन से हम सैलेड्स भी काटते हैं एंड बोनलेस जॉइंट्स भी काटते हैं एसेट्रा। बहुत सारी चीज़ काटते हैं, मीट का प्रिपरेशन, मीट, बहुत सारी चीज़ काटते हैं। फोर्थ इक्विपमेंट्स आता है आपका स्केल एंड वेइंग मशीन।
अब स्केल और वेइंग मशीन का क्या करेंगे कि आपका इंग्रेडिएंट्स क्या डालना है, आपका कितने मात्रा में इंग्रेडिएंट्स डालना है, सो ये सब वेट तो करना पड़ेगा। सो दैट्स वाई हमें स्केलिंग एंड वेइंग मशीन चाहिए होता है। फिफ्थ इक्विपमेंट आता है आपका सैलामैंडर या टोस्टर या ग्रिल। ग्रिल तो आपको पता है, टोस्टर भी आपको पता है। सैलामैंडर क्या होता है? सैलामैंडर होता है आ, ये आपके डिश को ऊपर से हीट प्रोवाइड करता है। अगर आपने होटल, अगर आपने internship की होगी तो आपने देखा होगा कि जब किचन और एफ एन बी डिपार्टमेंट के बीच में एक एक लाइन होती है जहाँ पे शेफ़ जो होता है वो डिश रखता है, बनी बनाई डिश रखता है, जिससे कि एफ एन बी वाला उठा के उसे गेस्ट को सर्व कर पाए। तो जहाँ पे वो रखता है ऊपर एक, ऊपर से एक हीट आ रही होती है, वो चीज़ होता है सैलामैंडर। आपका हीट ऊपर से प्रोवाइड हो रहा है जिससे कि आपका जो खाना है वो गर्म रहे गेस्ट तक, गेस्ट के जाने मतलब गेस्ट के ले जाने तक वो आपका गर्म रहे। So that is known as salamander. ये आपका कौन सा इक्विपमेंट था? Fifth equipment. नेक्स्ट इक्विपमेंट आता है आपका सिक्स्थ, जो है बुचर्स ब्लॉक। अब बुचर्स ब्लॉक क्या होता है? अब जो मीट काट रहे हैं, जो चिकन काट रहे हैं, जो बकरी काट रहे हैं, जो भी काट रहे हैं, तो किस चीज़ पे काटेंगे? एक स्टेबल आपके पास होना चाहिए ना, वरना अगर काटते काटते अगर वो मीट फिसला तो आपके अगर हाथ में लग गया तो वो भी मीट के साथ आपका मिल जाएगा, सो फोर्स मीट हो जाएगा आपका। <laughs> तो इसलिए एक बुचर्स ब्लॉक होता है। आपने देखा होगा मीट शॉप्स में कि एक सिलेंड्रिकल लकड़ी का होता है जिस पे मीट काटते हैं। So that is known as butcher's block. And बहुत सारे शेप्स के आते हैं, there is no specific shape कि आपका एकदम गोल होना चाहिए, बट वो स्टेबल रहता है एंड उसमें आपको जो मीट होता है वो फिसलता नहीं है। एंड बुचर्स ब्लॉक का हमेशा ये याद रखिएगा कि यूज़ करने के बाद ये सब पता है पॉइंट्स लिखना है आपको उसमें एक्सप्लेनेशन में कि बुचर्स ब्लॉक को अगर आपने यूज़ किया है तो आपको उसको धो के रखना है जैसे कि हाइजीन मेंटेन रहे। एंड आप जितने भी जो इक्विपमेंट्स लिख रहे हैं हर इक्विपमेंट्स के नीचे अंडरलाइन कर दे, क्योंकि exams के टाइमिंग में जो एग्जामिनर होता है वो आपका मेन पॉइंट चेक करता है। आपने जो अंदर लिखा है वो उतना चेक नहीं करेगा, आप उसको हाईलाइट कर दीजिए जिससे कि वो आराम से पढ़ पाए और आपको आराम से ईजिली नंबर दे। नेक्स्ट इक्विपमेंट आता है आपका seventh, which is sauce pan and lids. अब आप सॉस पैन का कहाँ पे यूज़ होगा? जो आपने कोल्ड सॉस बनाया है, जो आपने स्टॉक या कोल्ड सॉस जो भी आप बना रहे हैं तो उसके लिए तो लगेगा, है ना। तो सॉस पैन उस चीज़ के लिए हो गया और लिड किस चीज़ के लिए, उसको ढकने के लिए, सिंपल। नेक्स्ट आता है आपका eighth equipment which is electrical grinder machine. अब इलेक्ट्रिकल ग्राइंडर मशीन क्या है, <clears throat> थोड़ा सा चाय पीने का कष्ट करेंगे हम, sorry. So electrical grinder machine क्या है, आपने देखा होगा शेफ़ जो होते हैं वो एक पत्थर पे अपनी नाइफ को घिसते हैं, ठीक है। अब कभी-कभी ढंग से नहीं घिस पाता है, है ना, इतने परफेक्शन नहीं आते, एजेस उसके अच्छे से नहीं साफ होते। एजेस को ऐसे ऐसे करोगे ना उस पर तो आपका क्या होगा कि आपको जो नाइफ है वो ही टूट जाएगा। तो उसको पत्थर पे नहीं कर सकते। I am so sorry, मेरे को नाम नहीं आ रहा पत्थर का याद, पत्थर, उस पत्थर को क्या बोलते हैं, मैंने नीचे लिख दिया है पत्थर को क्या बोलते हैं फॉर योर इंटरव्यूज क्वेश्चन। तो हम इलेक्ट्रिकल ग्राइंडर मशीन का यूज़ करते हैं जो ऐसा दिखता है, वो आपकी नाइफ्स को, क्लीवर्स को, आपके एंड, uh, चॉपर्स को आपको शार्प कर देता है, क्योंकि LARDER में तो यही सब चीज़ का ज़रूरत है ना। आप मीट काट रहे हैं, आपका एकदम शार्प होना चाहिए नाइफ, आपका क्लेवर और आपके जो चॉपर्स हैं वो सब शार्प होने चाहिए, जिससे कि आसानी से कट पाए और आपका हाथ उसमें फिसले ना। नेक्स्ट इक्विपमेंट, अ, हम इसको अदर्स में कर लेंगे कि लाइक, अ, एक सेक्शन बना लीजिएगा अदर्स, जिसमें आप ये तो सारे बड़े बड़े मशीन्स हो गए हैं ना, अब जितने छोटे मशीन्स हैं ना उसको एक साथ कर देते हैं। सो अदर्स में आपका आ गया, अदर्स मीन स्मॉल इक्विपमेंट्स में आपका आ गया serving spoon, ladles, whisk, grater, घिसने वाला ग्रेटर, लेमन जेस्टर, जो आपका लेमन जेस्टर है वो एक ग्रेटर जैसा ही होता है, पर वो इतना छोटा सा, मतलब उसमें छोटे छोटे छेद होते हैं, जिससे कि जो आपका लेमन होता है ना उसका जो स्किन होता है उससे चिक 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 करते हैं, जिससे कि लेमन का स्वाद आए, उसमें स्मेल आए। कॉनिकल स्टेनर, कॉनिकल स्टेनर की आपकी फ़ोटो मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ। एक ये स्टेनर होता है जो कैप के साइज, जो बर्थडे कैप के शेप का होता है। नेक्स्ट है आपका <clears throat> बुचर्स हुक। बुचर्स हुक मतलब जिसमें आपका, अ, बकरी जो टांगते हैं ना, तो उसको बोलते हैं butcher's hook. So I hope कि आपको ये समझ आया होगा। अब हम चलते हैं, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि draw the layout of larder kitchen या Garde Manger या कोल्ड किचन। ये अगर आपको डेफ-, वो आता है ना, क्या बोलते हैं क्वेश्चन कि डिफाइन LARDER, तो आप ये तो लिख ही देंगे जो मैंने आपको बताया, उसमें फंक्शंस भी लिख सकते हैं आप, उसमें इक्विपमेंट्स भी लिख सकते हैं कि what are the equipments found in larder, क्योंकि उसने बोला कि define, you have to define larder, it's up to you how you will define it. And वहाँ पे आप लास्ट में एक डायग्राम बना दीजिए, आपको परफेक्टली टेन मार्क्स मिल जाएंगे। सो, ये है आपका डायग्राम, प्लीज़ आप इसको लर्न कर लीजिए, इसे प्रैक्टिस करिए two to three times, because ये आपका पक्का आने वाला है। और अगर आपको कुछ आप पढ़ के भी नहीं जा रहे हैं तो LARDER का ये डायग्राम बना के वहाँ पे बना के आ जाइए, आपको मार्क्स मिल जाएंगे। नेक्स्ट हम पढ़ते हैं कि what are the different sections of larder, कि कौन कौन से डिफरेंट सेक्शन ऑफ LARDER है, कौन कौन से अलग अलग LARDER के सेक्शंस हैं, है ना। बाय the way हमें मौसम बहुत अच्छा हो रहा है, बहुत मज़ा आ रहा है मुझे वीडियो बनाने में। एंड आपका भी एग्ज़ाम बहुत अच्छा जाएगा, क्योंकि अगर आप, मेरा अच्छा मूड है, मौसम भी अच्छा है और मैं आपको पढ़ा रहा हूँ अच्छे मार्क्स। ये so what are the different sections of larder. First आता है आपका बुचरी। बुचरी में आपका पोल्ट्री, आपका डिफरेंट टाइप्स ऑफ मीट को काटा जाता है एंड स्टोर किया जाता है, सिंपल। नेक्स्ट है आपका फिश मॉन्गेरी। यहाँ पे फिश का इसको बता एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे फिश का प्रिपरेशन एंड स्टोरेज होता है। नेक्स्ट है आपका होदॉफ्स और कोल्ड सॉसेस। यहाँ पे होदॉफ्स मतलब एपेटाइजर्स, होदॉफ्स को हम फ्रेंच एपेटाइजर्स को हम फ्रेंच क्लासिकल मेन्यू के टर्म्स में हम होदॉफ्स कहते हैं, जो आपका फर्स्ट कोर्स ऑफ मेन्यू होता है, किसी भी किसी भी मेन्यू का फर्स्ट कोर्स होता है। एंड uh, यहाँ पे कोल्ड सॉस बनता है, यहाँ पे होदॉफ्स का प्रिपरेशन होता है, मतलब यहाँ पे एक अलग सेक्शन होता है इन सब चीज़ के लिए। नेक्स्ट आता है आपका सैलेड्स। सैलेड्स का भी अलग प्रिपे अलग सेक्शन होता है, क्योंकि यहाँ पे डिफ आपने बस सैलेड्स, मैंने तो बस जब तक मैंने HOTEL MANAGEMENT नहीं किया था तब तक मैंने सैलेड्स देखा था भाई, टमाटर, खीरा, प्याज और नींबू और मिर्ची। But there are so many salads, there are so many dressings, American dressing, French dressing, like उसमें पोर्शंस का डिफरेंस होता है। तो there are so many types of dressing. So इसका भी एक अलग सेक्शन होता है सैलेड्स का, जहाँ पे सैलेड का प्रिपरेशन होता है, जिससे कि बफे जब लगेगा आपका तो वहाँ पे हम उसे शोकेस कर पाएँ। मीट्स के भी सैलेड्स होते हैं, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट आता है आपका कोल्ड बफे। कोल्ड बफे में आपके ये सारे प्रिपरेशंस आते हैं जो आपको फ़ोटो में दिख रहा है। यहाँ पे इसका स्टोरेज होता है एंड प्रिपरेशन होता है और यहाँ पे सर्व किया जाता है। सिंपल। I hope कि आपको ये भी समझ आया होगा। नहीं समझ आया तो प्लीज़ पूछते रहिएगा comment section में, कोई इशू नहीं है, फ्री है comment section. अब हम पढ़ते हैं Yeild testing, आपको क्वेश्चन आ सकता है, पता है शायद मुझे ना ये मुझे याद आ रहा है कि शायद मुझे तीन या दो या तीन मार्क्स में आया था और या और में आया था ये कि what do you mean by yeild testing. So yield testing होता क्या है? ये यील्ड टेस्टिंग एक तरीका है जानने का आपके एंड प्रोडक्ट का कॉस्ट, किस चीज़ का कंपैरिजन करके, किस चीज़ को दिमाग में रखते हुए कि आपका स्टार्टिंग में कितना वॉल्यूम कितना मास था और आपका एंड प्रोडक्ट में कितना वॉल्यूम कितना मास है। मतलब यहाँ पे हम क्या देखते हैं, बीच में कितना लॉस हुआ है किस चीज़ का, मास एंड वॉल्यूम का। वेरी सिंपल। इसका डेफिनेशन क्या है? It is a procedure used for computing your actual cost. Actual cost को पता लगाता है ऑन द प्रोडक्ट या on a product that will experience weight और वॉल्यूम लॉस इन प्रिपरेशन या वाइल प्रिपरेशन। जो आपका लॉस हुआ है वेट और वॉल्यूम का प्रिपरेशन के टाइम। अब इसका फॉर्मूला क्या है, आपको आ जाएगा कि स्टार्टिंग का इतना था और लास्ट का इतना बचा है, तो बताइए कि आपका टोटल यील्ड कितना हुआ, टोटल Yeild percentage कितना हुआ। तो जो टोटल Yeild percentage का जो फॉर्मूला है वो है ईपी, जो EP upon AP multiplied by hundred. अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने बोल तो दिया ईपी और एपी, अब ईपी और एपी है क्या? ईपी को हम एडिबल पोर्शन भी कहते हैं एंड रिमेनिंग पोर्शन भी कहते हैं, रिमेनिंग वेट भी कहते हैं। जो आपका ईपी है, ईपी मतलब होता है कि आपका जो लास्ट प्रोडक्ट बचा है उसका वेट या जो भी है, मतलब जो एकदम कट काट के जो बचा हुआ है, that is your EP. अब एपी जो होता है, एपी को हम एज परचेस्ड भी कहते हैं या उसे ओरिजिनल वेट भी कहते हैं। जब उससे हमने होलसेलर से ख़रीदा या फूड सर्विस वाले से हमने ख़रीदा तो वो क्या क्या काउंट था, क्या वेट था, that is your AP. तो इसका टोटल Yeild percentage का फॉर्मूला क्या है? एडिबल पर, एडिबल पोर्शन जिसको हम रिमेनिंग वेट भी कहते हैं, अपॉन ओरिजिनल वेट जिसे हम एज परचेज्ड भी कहते हैं, मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड, क्योंकि हम इसमें यहाँ पे परसेंटेज निकाल रहे हैं। So that is your total yield percentage, very simple. तो अब हम जंप करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, जो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, सब इंपॉर्टेंट है, LARDER इज़ वेरी इंपॉर्टेंट क्योंकि इतना ज़्यादा मार्क्स कंटेन करता है ना आपका।
You have to study. और ये बहुत ईजी है, मतलब बोलते हैं ना कि, कि आपका दिमाग से आपको बस लिखना है उसमें। आपने एक बार अगर सुन लिया है इस वीडियो से तो आप वहाँ से उसको लिख ही लेंगे। You will definitely get good marks. So अब नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं हम कि draw the hierarchy chart of larder kitchen या LARDER staff, है ना। तो ये रहा आपका hierarchy. Hierarchy I don't guess मुझे समझाने की ज़रूरत है। तो हायरार्की ये रही आपकी। तो आप इसको प्लीज़ लिख लिख के लिख लिख के इसको लर्न कर ले। ज़्यादा बड़ी हायरार्की नहीं है, ओनली वेरी कुछ फ्यू स्टेप्स की है। अगर आपको इसमें कुछ समझ नहीं आ रहा तो please again please ask me in comment sections. Next topic and very important topic, last topic but not the least, कि आपका duties and responsibilities of larder chef, कि आपके जो वहाँ पे जो LARDER है, जो वहाँ पे शेफ़ जो काम करता है, उसका ड्यूटीज़ और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या है। हमने पढ़ तो लिया भाई कि LARDER ये है, LARDER शेफ़ वहाँ पे चिकन काटता है, ये करता है, और क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं उसकी, बस चिकन ही काटता रहता है वो? नहीं, आपको ये ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, what is the responsibilities and duties या duties and responsibility of a larder chef of a five star hotel. कि भैया बताओ फाइव स्टार होटल का जो LARDER शेफ़ है उसकी ड्यूटीज़ एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या है। सो, शुरू करते हैं, और ये याद रखिएगा ये आराम से आपका दस मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, पाँच या दस मार्क्स का क्वेश्चन ज़रूर आएगा, ज़रूर आएगा। फर्स्ट आता है आपका, जैसे कि अगर दस मार्क्स का क्वेश्चन आ गया तो आपको दस पॉइंट लिखने ही है। ये याद रखिएगा कि अगर if you want marks marks then ये नहीं कि आपको एकदम पेज एकदम भरने ही है कैसे भी करके, नहीं, कोई आपका पैराग्राफ कोई नहीं पढ़ता। हाँ, इग्नू के exams में I can understand you have to fill, आपको पूरा भरना पड़ता है, पर जहाँ पे जो मार्क्स स्कोरिंग क्वेश्चन है ना वहाँ पे आपको पॉइंट वाइज लिखना पड़ता है। जैसे कि ये वाला है ड्यूटीज़ एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़। और हम जो LARDER शेफ़ होता है उसे हम Chef Garde Manger भी कहते हैं। ये आपका एडिशनल नॉलेज है। एंड फर्स्ट आपका ड्यूटीज़ एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है कि LARDER kitchen को अच्छे से एफिशिएंटली रन करवाना, मतलब कोई फालतू का प्रॉब्लम क्रिएट ना होना एंड एकदम परफेक्टली सारा काम कंप्लीट होना। That is your effective efficiently running of kitchen. Second duties and responsibilities है कि जो आपका वहाँ पे स्टाफ काम कर रहा है उनके बीच में कोऑर्डिनेशन मेंटेन करना, है ना।
सबके साथ काम करना, सबको मिलजुल के काम करना, काम बांट के चलना, अपना काम करना, फिर अगर आप किसी की हेल्प कर सकते हैं तो you have to help others also. Basic thing, थोड़ा सा आप देखिए जो मैं आपको बता रहा हूँ वो हर शेफ़ का है, हर शेफ़ का एक ही काम है, पर यहाँ पे थोड़ा सा क्वेश्चन में क्या आ गया, LARDER शेफ़ बताओ। तो आप ये अगर आपको एग्जीक्यूटिव का भी आता है, what are the duties and responsibilities of executive chef, तो आप ये भी लिख सकते हैं, there is no issue. आता है आपका training and maintaining discipline of the staff, उनका ट्रेनिंग भी करवाना, क्योंकि अब वो बस काटते रहेंगे काटते रहेंगे, that is not the thing. उनकी ट्रेनिंग भी करवाना डिफरेंट डिफरेंट लार्डर्स के सेक्शन में भी, एंड उनमें डिसिप्लिन मेंटेन करके रखना। फोर्थ आता है आपका कि जो शेफ़ है उसे हमेशा हमेशा जो मेन्यू होता है उसे पहले से ही पढ़ के रखना, पहले से ही स्टडी करके रखना, क्योंकि आपको उस डिश को बनाने के लिए जितना मीट चाहिए, जितना जित, जो भी चीज़ चाहिए, इंग्रेडिएंट्स चाहिए, कितने पहले चाहिए, वो सब ऑर्डर कर पाए, जिससे कि वो टाइम पे ऑर्डर कर पाए, सही क्वांटिटी में ऑर्डर कर पाए। इसलिए उसे हमेशा मेन्यू पढ़ना चाहिए और उसे अच्छे से स्टडी करना चाहिए एंड एनालाइज करना चाहिए। नेक्स्ट आता है आपका कि larder chef is responsible for avoiding deterioration and wastage. Deterioration मतलब किसी चीज़ का ख़राब होने से उस ख़राब होना, तो शेफ़ को उसको बचाना पड़ता है, मतलब उसको देखना पड़ता है कि सही टेम्परेचर पे है, सही चीज़ों के साथ रखा है, एंड वेस्टेज को अवॉइड करना, मिनिमम करना, जितना कम कर सकता है वेस्टेज को, वेस्टेज को उतना कम करना। नेक्स्ट आता है आपका for cleanliness and hygiene maintenance in the department. अब आपका LARDER है जहाँ पे बहुत सारे क्या बोलते हैं <clears throat> perishable items हैं, तो उनका अब वहाँ पे तो साफ़ सफाई चाहिए ही होगी, पेरिशेबल मतलब जो जल्दी से सड़ जाते हैं, तो वहाँ पे साफ़ सफाई तो चाहिए ही होगी। तो वहाँ पे हाउस कीपिंग से कह कहा के वहाँ पे साफ़ सफाई करवाना, वहाँ पे सारे कॉर्नर्स को चेक करना कि वहाँ पे हाइजीन मेंटेन है कि नहीं, जितना हाइजीन, जैसे कि आपका जो आपका शेफ़ है वो अच्छे से मास्क लगा के आ रहा है कि नहीं, अच्छे से क्या बोलते हैं हेयर नेट लगा के आ रहा है कि नहीं, हाथ साफ़ करके आ रहा है कि नहीं, जो उसने कपड़े पहने हैं वो साफ़ करके आ रहा है कि नहीं। So these are the things which comes into your hygiene maintenance. Next आता है कि शेफ़ को इंश्योर करना पड़ता है कि जो भी सामान वहाँ पे स्टोर्ड है वो सही जगह पे स्टोर्ड है कि नहीं।
ठीक है, सही जगह पे एंड सही टेम्परेचर पे स्टोर्ड है कि नहीं। नेक्स्ट आपका आता है कि जो आपका खाना है, जो आपका जो स्टोर्ड फूड है, वो आपके वर्मिन्स से प्रोटेक्टेड है कि नहीं। वर्मिन मतलब जैसे कि जो रोडेंट हो गया, चूहे हो गए, जो आपके खाने को बर्बाद कर देते हैं। जैसे कि होता है ना कि आ, कीड़े वीड़े जो होते हैं जो आपके खाने में लग जाते हैं, जो आपके खाने को बर्बाद कर देते हैं, उन सब चीज़ का ध्यान रखना कि ये सब लग नहीं रहा है उस खाने में। नेक्स्ट जो बहुत इंपॉर्टेंट ड्यूटीज़ एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि पोर्शन कंट्रोल करना, कि जो शेफ़ को पोर्शन में मीट दिया जा रहा है या जो भी सामान दिया जा रहा है वो उसका सही से उपयोग कर रहा है, उसका कोई वेस्टेज नहीं कर रहा है। नेक्स्ट आता है कि आपका जो फूड है, जो आपका स्टोरेज है, वो ज़्यादा ओवर स्टॉक्ड नहीं है। अगर ओवर स्टॉक रहेगा तो आपको ओवर स्टॉक मतलब ज़्यादा मात्रा में नहीं भरा है। अगर ज़्यादा मात्रा में भरा रहेगा तो आपको स्टोरेज की अलग जगह चाहिए और उसकी और भसड़, और आपको ज़्यादा पैसा भी लगेगा। जितना आपको चाहिए you have to keep that amount only. Next आता है कि आपको जो स्टॉक है वो रेगुलरली मेंटेन हो रहा है कि नहीं, कि मतलब जो वहाँ पे आपका स्टोरेज है, स्टॉक्स है, वो आपका रेगुलर मेंटेन होता रहे, जिससे कि आपका जब ऑपरेशंस चल रहा है तब आपको कोई लाइक शॉर्टेज ना हो। नेक्स्ट आता है कि जो LARDER शेफ वो रिस्पॉन्सिबल होता है जितने भी स्टोर्स हैं सब चीज़ का सामान ऑर्डर करने के लिए। आपने नोटिस कर रहे होंगे कि सारे एक ही जैसे पॉइंट है, पर थोड़ा थोड़ा इसमें क्या बोलते हैं वर्डिंग्स का चेंज है। यही चीज़ you have to learn. आप बस आपको थोड़ा सा वर्ड चेंज चेंज कर करके you have to increase the points. आपको दस पॉइंट करने ही हैं अगर आप if you need दस, if you need ten marks. Next and last point है कि maintaining of daily stock level. जो आपका डेली स्टॉक लेवल होता है कि मतलब इन सब का एक मेंटेन किया जाता है, तो उसको मेंटेन करके रखना, ये होता है यहाँ पे ख़त्म ड्यूटीज़ एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़। ये चैप्टर अगर देखा जाए तो बहुत इंपॉर्टेंट है, 25% कैरी कर रहा है, मैं फिर से बोल रहा हूँ आपको, सो प्लीज़ इसको थोड़ा सा सीरियस लें क्योंकि इसमें से क्वेश्चंस आने वाले हैं। एंड I hope कि आपको समझ आया होगा। अगर आपको कुछ पूछना है तो you can ask me in the comment sections, please पूछें, क्योंकि क्वेश्चंस पूछना कुछ गलत बात नहीं है, डाउट आना बहुत अच्छी बात है। Even that is a silliest question कि आपको कोई कैसा भी क्वेश्चन हो, आप अगर पूछेंगे ना LARDER क्या है, I don't have any problem, please ask, you have to learn and I will teach you. And please अगर आपको कुछ और भी एडिशनल इन्फॉर्मेशन पता है तो do let me also know कि ये क्या क्या चीज़ें हैं। So will meet you in the next video, तब तक टाटा, बाय बाय।